जिंदगी में कभी भी कुछ भी हो सकता है और इसका सीधा साधा उदाहरण है स्टॉक मार्केट। वेल, क्या आपने कभी सोचा था कि banknifty पचास हजार पे आएगी? ऐसा हमने बिल्कुल नहीं सोचा था, बट ऐसा हो रहा है। banknifty ऑलमोस्ट पचास हजार तक आ चुकी है। Hi everyone, hope everybody is doing good. स्वागत है आप सबका एक और नई वीडियो में। आज है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल, मंडे का दिन, एंड आज अगर आप banknifty देखेंगे एकदम रॉकेट बन चुका है। 48,400 के लेवल पे मार्केट ओपन हुआ था एंड अभी 49,400 पे चल रहा है। सिर्फ 600 पॉइंट दूर है लाइफ टाइम वो जो नंबर है वो अचीव करने में, जो है 50,000 का नंबर। वेल, ये नंबर बोलते ही मुझे पता नहीं गूजबम्स आ रहे हैं। आई मीन ये इमेजिन भी नहीं हो पा रहा है कि 50,000 का लेवल banknifty में आने वाला है। किसने सोचा था ये? वेल, लेकिन ये फिर भी मुमकिन हो रहा है। कोविड के टाइम पे banknifty 18 से 19,000 पे आ चुका था एंड अब ये 50,000 पे आ चुका है। वेल, इसलिए बोला जाता है कि इंडियन स्टॉक मार्केट एक डेवलपिंग कंट्री की स्टॉक मार्केट है जहां पे ये हमेशा ऊपर ही जाने वाली है, इसलिए लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग में हमें बहुत ज्यादा विश्वास रखना चाहिए। सो, आज अगर आप banknifty देखेंगे, वेल ऑलमोस्ट फ्लैट खुली थी एंड यहां से कंटिन्यूसली ऊपर जाती है। जो अपना इसका ऑल टाइम हाई था 49,000 का, उसके ऊपर भी ये चली जाती है एंड उसके ऊपर ही क्लोज किया है। मार्केट को क्लोज होने में सिर्फ एक मिनट है, अभी 328 हो रहे हैं एंड 49,400 के आसपास चल रही है। banknifty अपने ऑल टाइम हाई पे चल रही है एंड बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी है कि इसी हफ्ते 50,000 का लेवल हमें देखने को मिल सकता है banknifty में। सो, आज मैंने ट्रेड किया था मिड कैप निफ्टी में एंड सबसे पहले मैं आपको मिड कैप निफ्टी दिखा देता हूं। वेल, ये भी अच्छा खासा गैप अप खुला था। अगर मैं आपको कल, अगर मैं आपको प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन से बताऊं, लगभग अराउंड 0.4% गैप अप खुला था। उसके बाद बहुत ज्यादा साइडवेज रहा। अगर आप और सारे दूसरे इंडेक्स से कंपेयर करेंगे, निफ्टी, banknifty, फिन निफ्टी सभी बहुत ज्यादा बुलिश थे एंड ओपनिंग से ही अच्छा खासा मूव दिखा रहे थे ऊपर की तरफ। लेकिन मिड कैप निफ्टी को ऐसा बिल्कुल भी मंजूर नहीं था। वो पहले गैप अप खुलता है, उसके बाद वो एक ही रेंज में पूरा फंसा हुआ था। बिकॉज अगर मैं आपको बताऊं, मॉर्निंग के जो हाई बनाया था 11,043, उस लेवल से लेके सिर्फ 30 पॉइंट्स, 0.37% में सिर्फ 30 पॉइंट के अंदर निफ्टी मिड कैप फंसा हुआ था एंड उसी के अंदर पूरा ट्रैवल कर रहा था। वेल ऑब्वियसली मेरे यहाँ पे कुछ स्टॉप लॉसेस हिट हुए थे मॉर्निंग में, लेकिन उसके बाद समाव मेरी स्ट्रैटेजी ने मुझे संभाल लिया। दोनों तरफ से हमें अच्छा यहाँ पे प्रॉफिट हुआ है। तो ये मेरी आज की ट्रेड है, इसको एक बार मैं रिफ्रेश कर देता हूँ। सो 18,616 का प्रॉफिट किया है, जिसमें कॉल ऑप्शन ने 10,290 का प्रॉफिट दिया है, पुट ऑप्शन ने मुझे 8,326 रुपीस का यहाँ पे प्रॉफिट दिया है। वेल, जो मैं बता ही रहा था कि मार्केट ना एकदम साइडवेज थी, जिसकी वजह से ओवरऑल मुझे दोनों ही तरफ यहाँ पे कॉल एंड पुट ऑप्शन में अच्छा प्रॉफिट मिला है। एंड होपफुली यहाँ पे हमें कोई ऐसा स्पाइक्स हमें देखने को नहीं मिला जिसकी वजह से मुझे स्लिपेजेस आई नहीं ज्यादा। जब भी ऐसी स्पाइक्स आती है तो ही दिक्कत देती है मार्केट, वरना स्ट्रेटेजी तो टचवुड हमारी अच्छी ही चल रही है। और निफ्टी भी एक बार देख लेते हैं।
वेल, ये भी बहुत ज्यादा ऊपर गया है एंड 22,640 की रेंज में आ चुका है। अच्छा खासा ऊपर की तरफ मूव दिखाया है लगभग 160 पॉइंट्स। वेल मॉर्निंग में 10 बजे से पहले निफ्टी थोड़ी सी डाइसी थी कि उसको किस तरफ मूव करना है एंड एक अच्छा नीचे की तरफ फॉल भी दिखाया था एंड जो आज का एंड जो आज का लो था मॉर्निंग में उसके नीचे क्लोज कर दिया था एंड जो गैप बनाया था उसको भी फिल कर दिया था, लेकिन वहां से कंटिन्यूसली ऊपर जाता है, banknifty ऊपर जाता है तो वो निफ्टी को भी अपने साथ ऊपर कंटिन्यूसली लेके जाता है एंड अच्छा खासा मूव दिखाया है निफ्टी ने भी ऊपर की तरफ। वेल निफ्टी तो ऑल टाइम हाई के लिए अभी लगभग 150 पॉइंट के आसपास है, लेकिन banknifty ने अपने ऑल टाइम हाई के ऊपर क्लोज कर दिया है एंड बहुत ज्यादा हाई पॉसिबिलिटी है कि इसी हफ्ते 50,000 का लेवल यहाँ पे banknifty टच कर देगा। वेल अब यहां से देखा जाएगा कि क्या 50,000 से हम एक नया वापस से एक चीज डिस्कस करेंगे कि क्या banknifty अब 75,000 भी टच कर सकता है। वेल डेफिनेटली टच करेगा। आने वाले सालों में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि banknifty ने फाइनली अपना 75,000 का लेवल भी टच कर दिया है। बट वही है कि ये तो टाइम बताएगा एंड जैसा भी चल रहा है हमें बस मार्केट के साथ मूव करते रहना है। और इंडिया विक्स भी देखेंगे तो आज 11.65% पॉजिटिव यहाँ पे क्लोज हुई है, 12.19 पे चल रही है। सो, जो मुझे यहाँ पे दिक्कत पहले लग रही थी कि इंडिया विक्स 10 के आसपास आ चुकी थी एंड प्रीमियम्स बिल्कुल भी थे ही नहीं मार्केट में, उससे अब थोड़ा सा ज्यादा बेटर रहेगा बिकॉज 12 के आसपास वापस इंडिया विक्स आ चुका है, प्रीमियम्स हमें थोड़े से बेटर मिलेंगे। बट आज ना मुझे प्रीमियम बिल्कुल भी सही नहीं मिले थे, बहुत ज्यादा कम प्रीमियम था। कॉल ऑप्शन आप देख सकते हैं सिर्फ ट्वेंटी सिक्स रुपीज का था, पुट ऑप्शन सिर्फ ट्वेंटी फाइव रुपीज का था। सो वहीं जहां मुझे मिड कैप निफ्टी के ना लगभग अराउंड 35 से 40 के बीच में मिलते हैं प्रीमियम्स, मुझे यहाँ पे सिर्फ पच्चीस रुपए के प्रीमियम मिले थे, काफी कम थे। एंड ये देख के मैं मॉर्निंग में थोड़ा सा यहाँ पे नर्वस था बिकॉज मेरा स्टॉप लॉस भी छोटा रहता है, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी थी कि मेरे यहाँ पे बार बार स्टॉप लॉसेस हिट हो जाते हैं। बट वही है कि विद गॉड्स ग्रेस ऐसा कुछ दिक्कत हमें नहीं हुई, मार्केट बहुत ज्यादा साइडवेज रही। इवन दो यहाँ पे बाकी सारे इंडेक्स अगर आप देखेंगे ना, आप देखिए खुद देखिए, यहाँ पे फिन निफ्टी टू परसेंटेज ऊपर है, उसके बाद banknifty two point five percentage ऊपर है, उसके बाद निफ्टी यहाँ पे वन परसेंटेज ऊपर है, सेंसेक्स यहाँ पे वन पॉइंट थ्री परसेंटेज ऊपर है एंड, एंड इंडिया विक्स eleven point six five percentage ऊपर है। सारे के सारे इंडेक्स अच्छा खासा ऊपर गए हैं, लेकिन सिर्फ मिड कैप निफ्टी है जो सिर्फ 0.6% यहाँ पे उसने पॉजिटिव क्लोज किया है एंड 0.6% भी इसलिए हुआ है बिकॉज, बिकॉज मार्केट ने गैप अप खोला था यहाँ पे ओपनिंग में, उसी वजह से यहाँ पे स्लाइटली पॉजिटिव क्लोज किया है। बट ओवरऑल डे यहाँ पे काफी ज्यादा साइडवेज था। सो अब देखेंगे कैसा जाता है। अप्रैल के मंथ में सिर्फ एक और ट्रेडिंग सेशन है जो कल का ट्रेडिंग सेशन होने वाला है एंड कल यहाँ पे दो एक्सपायरी होने वाली है, फिन निफ्टी की एंड banknifty की। फर्स्ट ऑफ मे को हॉलीडे है ट्रेडिंग की, इसी वजह से banknifty की जो एक्सपायरी है वो कल होने वाली है। एंड अब मुझे ये डिसाइड करना पड़ेगा कि क्या मुझे फिन निफ्टी में ट्रेड करना है या मुझे banknifty में ट्रेड करना है। वेल ऑनेस्टली अगर मैं आपको बताऊं, अगर मुझे बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना है एंड मैं एकदम रिस्क फ्री ट्रेड करना चाहता हूं, देन मुझे banknifty में ट्रेड करना चाहिए, बिकॉज यहाँ पे banknifty में मुझे मालूम है कि इतना ज्यादा बड़ा लॉस नहीं हो सकता।
लेकिन अगर मुझे ज्यादा प्रॉफिट चाहिए देन डेफिनेटली मुझे फिन निफ्टी में ट्रेड करना चाहिए, बिकॉज फिन निफ्टी में ज्यादा प्रॉफिट मिल सकता है, लेकिन उसके साथ साथ ज्यादा लॉस भी हो सकता है। वो चीज के लिए हमें थोड़ा सा रेडी रहना चाहिए। वेल, ये चीज मैं अभी तो बिल्कुल भी डिसाइड नहीं कर पाऊंगा एंड मैं रात तक ही डिसाइड करूंगा कि क्या मैं कल फिन निफ्टी ट्रेड करूंगा या मैं banknifty ट्रेड करूंगा। एंड अगर आपको जानना है कि मैंने क्या ट्रेड किया कल, देन आपको उसके लिए कल की मेरी वीडियो देखनी पड़ेगी, जहां पे आपको पता चल जाएगा कि मैंने कौन सा यहाँ पे इंडेक्स ट्रेड किया एंड कैसा रहा मेरा वो दिन। एंड उसके साथ साथ जो लास्ट वीक था ट्वेंटी सेकंड ऑफ अप्रैल से ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ अप्रैल, उसकी मैंने वीकली पी एंड एल की वीडियो ऑलरेडी शूट कर ली है, वो भी बहुत जल्दी आपको मेरे चैनल पे दिख जाएगी। एंड उसके साथ जो अप्रैल मंथ की यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस की वीडियो है वो भी मैं बहुत जल्दी शूट कर दूंगा। कल का एक ट्रेडिंग सेशन है, वो भी एक बार कंप्लीट हो जाए देन उसके बाद मैं पूरी वीडियो महीने की शूट करूंगा एंड पूरे महीने का हम डिस्कस करेंगे कि कैसा हमारा मंथ रहा था। Trust me on this, April तो बहुत ज्यादा डिफिकल्ट था एंड 2024 में सबसे ज्यादा डिफिकल्ट मंथ अप्रैल ही था मेरे लिए। स्पाइक्स इतने ज्यादा थे, तो उसके बारे में हम एकदम डिटेल में डिस्कस करेंगे। आप बस मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए। So that's it about this video. यही था आज की वीडियो के बारे में। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो एंड कुछ ना कुछ सीखने को मिला हो। So thank you for watching the video with lots of patience. Let's meet in the next video then.